तो जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता चल चुका होगा कि आज के इस वीडियो बात करने जा रहा है। अगर आप भी दसवीं और बारहवीं परीक्षा 2020 में दिए हो तो रिजल्ट पर आई है बहुत बड़ी खबर। तो दोस्तों रिजल्ट पर बहुत बड़ी खबर क्या है और क्यों है, किस बात की खबर है, तो चलिए जानते हैं इसके बारे में और विस्तार से। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। सो नमस्कार, मेरा नाम सोनू, आप देख रहे हैं education by Gupta ji YouTube channel. हो सकता है हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन दबा दे ताकि आपको Bihar board से संबंधित न्यूज मिलता रहे बिल्कुल फ्री। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि ऑल स्टूडेंट की यह जानकारी प्राप्त हो सके। दोस्तों इस बार है ना जो आप लोगों का काफ़ी रिजल्ट देरी से आने वाला है, तो क्यों देरी से आने वाला है और किस बात की खबर है, तो चलिए इस बारे में अच्छे से जानते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे देखिए, तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है, क्या लिखा गया और किस बात के लिए खबर है। तो यहाँ पे देखिए रिजल्ट पर पड़ सकता है शिक्षक हड़ताल का असर। दोस्तों इस बार जो रिजल्ट आने वाला है उस पर आप लोगों के शिक्षक जो भी है उस हड़ताल पे लगे थे, उसकी वजह से आप लोगों का रिजल्ट पर काफ़ी असर पड़ सकता है। इसके बारे में और भी विस्तार से बताया तो सभी बातों का आप ध्यान से सुने और अच्छे से देखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यहाँ पे देखिए लिखा गया है कि Bihar board के इंटर व Matric वार्षिक परीक्षा समय पर हुए, लेकिन रिजल्ट के लिए परीक्षार्थी को इंतजार करना पड़ सकता है। इसकी वजह से शिक्षकों की बेमियादी हड़ताल है। मूल्यांकन कार्य हड़ताल के कारण बाधित हो रहा है। इंटर में मैथिली कॉमा संस्कृत कॉमा अंग्रेजी आदि विषयों की कॉपी जांच पर अधिक असर हो रहा है क्योंकि उन विषयों में शिक्षक की कमी है। इंटर मूल्यांकन का कार्य 9 मार्च तक संपन्न हो जाना था, लेकिन कई जिलों में 50 से 60 फीसदी तक ही मूल्यांकन हो पाया है। इसके लिए पहले ही कई जिलों के डीओ ने board को समय पर मूल्यांकन नहीं होने की सूचना भी दे दी है। Matric मूल्यांकन की बात करें तो 6 मार्च से मूल्यांकन शुरू पर 50 फीसदी से भी कम शिक्षकों ने योगदान दिया। कई मूल्यांकन केंद्रों पर बहुत कम शिक्षकों ने योगदान दिया है, इससे मूल्यांकन शुरू नहीं हो पाया है। मूल्यांकन में देरी होने से रिजल्ट पर असर पड़ेगा। ज्ञात हो कि 2019 में इंटर का 29 मार्च और Matric का अप्रैल के पहले सप्ताह में रिजल्ट जारी कर दिया गया था। दोस्तों पिछले वर्ष 10वीं और 12वीं का जो रिजल्ट जारी कर दिया था तो वह 29 मार्च को और 29 मार्च को Matric का रिजल्ट जारी हुआ था और अप्रैल के पहले सप्ताह में इंटर का रिजल्ट जारी कर दिया गया था। लेकिन इस बार टीचर की हड़ताल की वजह से रिजल्ट पर काफ़ी असर पड़ रहे हैं। अंग्रेजी, संस्कृत काफ़ी जो जो विषय इस पे इस इसका जो टीचर नहीं है उसके वजह से काफ़ी असर पड़ रहा है।
और भी यहाँ बताया गया है कि Bihar board देश में पहला board था जिसने दसवीं और बारहवीं board का रिजल्ट सबसे पहले दिया। इसका फायदा सीधा छात्रों के आगे नामांकन लेने में हुआ। उच्च शिक्षा के लिए Bihar के छात्रों को दिल्ली विवि, B H U, J N U जैसे विवि में नामांकन लेने का मौका मिला, जो पहली बार हुआ था। वहीं Bihar के स्कूल और कॉलेज में ग्यारहवीं में नामांकन प्रक्रिया समय से हो पाया, इससे सत्र में देरी नहीं हुई। मतलब दोस्तों काफ़ी रिजल्ट से लेकर काफ़ी असर पड़ रहा है आप लोगों के। और भी यहाँ पे Bihar board के अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि किस बात की असर पड़ रहा है और क्यों पड़ रहा है। तो यहाँ पे देखिए साफ साफ बताया गया कि इंटर और स्नातक के सत्र में देरी होगी, Bihar के बाहर के विश्वविद्यालय में नामांकन लेने से चूक जाएंगे, इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में नामांकन लेने से वंचित हो सकते हैं, सत्र देर हो सकता है, छात्रों को मानसिक तनाव झेलना पड़ेगा, अंकों के आधार पर नामांकन लेने में खुद का आकलन नहीं कर पाएंगे। रिजल्ट से लेकर इस ऐसा असर हो सकता है। इस बार अगर आप रिजल्ट अगर अप्रैल में जारी नहीं होता है तो ऐसा ऐसा असर हो सकता है आप लोगों को। और भी यहाँ पे बताया गया है तो बहुत सारे जानकारी यहाँ पे दे गए हैं, तो सभी बातें को आप ध्यान से सुने और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दे और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट को यह जानकारी प्राप्त हो सके। और दोस्तों यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे लिखा गया है कि कापियों मूल्यांकन जितना जल्दी समाप्त होगा हम रिजल्ट उतने ही जल्दी जारी कर पाएंगे। अब रिजल्ट तैयार करने में अधिक समय नहीं लगता है। अब board का अपना सॉफ्टवेयर है, मूल्यांकन के बाद रिजल्ट तैयार हो तैयार हो पाएगा। Bihar board के अध्यक्ष आनंद किशोर। यहाँ पे देखिए लिखा गया है कि अध्यक्ष Bihar विद्यालय परीक्षा समिति। दोस्तों और भी यहाँ पे बताया गया है परेशानी। तो दोस्तों प्रदेश भर के शिक्षक के हैं हड़ताल पे कई केंद्रों पर मूल्यांकन शुरू नहीं हुआ है। मतलब दोस्तों कि अभी तक प्रदेश भर में बहुत सारे शिक्षक हड़ताल पे है और कई केंद्रों पर अभी तक मूल्यांकन शुरू भी नहीं हुआ है। और भी यहाँ पे बताया गया है कि कई जिलों में 50 से 60 फीसदी तक ही मूल्यांकन हो पाया है। और भी यहाँ पे बताया गया है दोस्तों 4 लाख शिक्षक हड़ताल पे है। प्रदेश के लगभग 4 लाख शिक्षक का अपनी सात सूत्री मांगों को लेकर हड़ताल पर चले गए हैं। इससे स्कूलों में पठन पाठन ठप पे है, वार्षिक परीक्षा नहीं हुई है। होली बाद शिक्षकों का आंदोलन और तेज होगा। मतलब दोस्तों होली के बाद शिक्षकों का आंदोलन और भी तेज से बढ़ तेजी से बढ़ने लगेगा, क्योंकि इस पे वे बहुत सारे हड़ताल करें, उसकी वजह से आप लोगों का इस बार रिजल्ट काफ़ी देर से हो सकता आने वाला है और आप लोगों का जो नामांकन कराने में काफ़ी देरी हो सकता है। उसकी वजह से अगर आपको पास अच्छे मार्क्स भी है तब भी जाके आपको देरी से नामांकन होने वाला है, क्योंकि यह यहाँ पे साफ साफ Bihar board के अध्यक्ष एक न्यूज पेपर में दर्शाया गया है। यहाँ पे हम आपको जो भी पढ़ के सुनाते हैं सभी।
बातें सही है, ठीक है। और भी यहाँ पे बताया गया है कि देखिए आठवीं तक सत्र होगा लेट, शिक्षकों की हड़ताल के कारण स्कूल में एक से आठवीं तक वार्षिक परीक्षा नहीं हो पाए, इससे अप्रैल में नया सत्र शुरू नहीं हो पाएगा। जो बच्चे आठवीं पास करेंगे उन्हें नौवीं में नामांकन लेना होगा, इससे हाई स्कूल के सत्र में भी देरी होगी। मतलब कि दोस्तों टीचर जो हड़ताल पे लगे हैं इसकी वजह से काफ़ी असर हो रहा है, मतलब कि दोस्तों काफ़ी असर हो रहा है। मतलब Bihar board के अध्यक्ष आनंद किशोर ने बता रहे हैं कि प्रथम से लेकर दसवीं क्लास तक काफ़ी भी देरी हो रहा है, एग्जाम का भी देरी हो रहा है और आप लोगों का दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट भी काफ़ी देर से आने वाला है। तो दोस्तों यह था आप लोगों का Bihar board से संबंधित न्यूज जो कि आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण थी। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि ऑल स्टूडेंट के यह जानकारी प्राप्त हो सके। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ले ताकि आपको Bihar board से संबंधित न्यूज मिलता रहे बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, आप सभी का दिन शुभ हो।